दिनांक 20 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय बाल दिवस के अवसर एवं मिशन शक्ति अभियान के तहत उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रदेश में अनेक प्रकार के कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। उसी क्रम में महिलाओं को सशक्त करने की मुहिम जारी है तथा छोटे बच्चों, छात्राओं को जनपद बुलंदशहर के विभिन्न थानों, थाना कोतवाली नगर, सिकंदराबाद, डिबाई, शिकारपुर, अहमदगढ़, आहार, जहांगीराबाद, अनूपशहर, छतारी व खुर्जा देहात पर विभिन्न स्कूलों के बच्चों, छात्राओं को एक दिवस का कार्यवाहक थाना प्रभारी नियुक्त किया गया। इसका मुख्य उद्देश्य है कि बचपन में बच्चों के मन में जो पुलिस के प्रति भय का भाव समाज में पैदा किया जाता है, उसे दूर किया जाए। बच्चों को पुलिस की कार्य प्रणाली और कार्य दशा के संबंध में संवेदनशील बनाया जाए तथा उन्हें जागरूक नागरिक एवं भविष्य के अच्छे नागरिक के रूप में विकसित होने के लिए जो पुलिस के माध्यम से सहयोग हो सकता है, उसके प्रति जागरूक करने के भाव से यह कार्यक्रम चलाया गया है। इस कार्यक्रम से बच्चों के अंदर एक अलग ही जोश देखने को मिलता है और बच्चे अपने आप को सुरक्षित महसूस करते हैं। जनपद के विभिन्न थानों पर एक दिवस का थाना प्रभारी बन छात्राओं द्वारा थाना प्रभारी के दैनिक कार्यों का निर्वहन किया गया तथा थाने पर आए फरियादियों की समस्याओं को सुनकर उनका निराकरण किया गया तथा थाने के अभिलेख, साफ सफाई, बंदीगृह, मालखाना, शास्त्रागार आदि का निरीक्षण किया गया। कार्यवाह थाना प्रभारी छात्राओं द्वारा अपने अपने क्षेत्र में निकलकर सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लिया गया एवं संबंधित को आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए। एक दिवस के लिए बनाए गए कार्यवाहक थाना प्रभारियों बच्चों का विवरण। थाना कोतवाली नगर पर निर्मला कॉन्वेंट स्कूल की नौवीं क्लास की छात्रा केशवी माहेश्वरी को एक दिन का कार्यवाहक थाना प्रभारी बना गया। थाना सिकंदराबाद पर डिवाइन स्कूल की दसवीं क्लास की छात्रा मानसी सिंह को एक दिन का कार्यवाहक थाना प्रभारी बनाया गया। थाना जहांगीराबाद पर बीके सीनियर सेकेंडरी स्कूल की दसवीं क्लास की छात्रा खुशी वर्मा को एक दिन का कार्यवाहक थाना प्रभारी बनाया गया। थाना शिकारपुर पर सूरज भान सरस्वती विद्या मंदिर स्कूल की बारहवीं क्लास की छात्रा अर्पिता शर्मा को एक दिन का कार्यवाहक थाना प्रभारी बनाया गया। थाना अहमदगढ़ पर वीडीएस पब्लिक स्कूल अहमदगढ़ की नौवीं क्लास की छात्रा रिया शर्मा को एक दिन का कार्यवाहक थाना प्रभारी बनाया गया। थाना डिबाई पर रजनी पब्लिक स्कूल की ग्यारहवीं क्लास की छात्रा दृष्टि गुप्ता को एक दिन का कार्यवाहक थाना प्रभारी बनाया गया। थाना अनूपशहर पर नन्ही बच्ची इशिता शर्मा को एक दिन का कार्यवाहक थाना प्रभारी बनाया गया। थाना आहार पर प्रहलाद स्वरूप सरस्वती विद्या मंदिर जहांगीराबाद स्कूल की बारहवीं क्लास की छात्रा नितिक्षा को एक दिन का कार्यवाहक थाना प्रभारी बनाया गया। थाना छतारी पर RJ higher education Shekhupur college की बीकॉम की छात्रा कुमारी बबली को एक दिन का कार्यवाहक थाना प्रभारी बनाया गया। थाना खुर्जा देहात पर यज्ञदत्त शर्मा कॉलेज हॉस्पिटल धरपा की बीबीए की छात्रा रीता राघव को एक दिन का कार्यवाहक थाना प्रभारी बनाया गया।
आज अंतर्राष्ट्रीय बाल दिवस है तथा प्रदेश सरकार द्वारा मिशन शक्ति कार्य के अंतर्गत अनेक कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। उसी के क्रम में आज छोटे बच्चे और बच्चियों को जनपद के कई थाना क्षेत्रों में एक दिवस के थाना प्रभारी के रूप में तैनात किया गया है। इसका मुख्य उद्देश्य यह है कि बाल मन में पुलिस के प्रति जो भय का भाव एक पैदा किया जाता है समाज में बचपन से, उसे दूर किया जाए। बच्चों को पुलिस की कार्यप्रणाली और कार्यदशा के संबंध में संवेदनशील बनाया जाए तथा उन्हें एक जागरूक नागरिक और भविष्य के एक अच्छे नागरिक के रूप में विकसित होने के लिए जो पुलिस के माध्यम से सहयोग हो सकता है, उसके प्रति जागृत करने के भाव से कार्यक्रम चलाया गया है। जनपद के कई थानों में हमने कुछ जगह बच्चियों को और कुछ स्थानों पर छोटे बच्चों को एक दिन का थाना प्रभारी तैनात।
बुलंदशहर से जावेद खान की रिपोर्ट।